इन्हें तो आप लोग जानते ही होंगे, इनका नाम है nupur शर्मा। और आप लोगों ने देखा होगा कि पैगंबर मोहम्मद पर इन्होंने कुछ टिप्पणी की हुई थी, कुछ विवादित बयान दिए हुए थे। और उसके बाद आपने देखा है कि दुनिया भर में जो इस्लामिक देश है उन्होंने इस बयान का एक तरह से विरोध किया था। उसके बाद आप देखिए कि हमारे देश के, में, के कई शहरों में हिंसा भी हुई इनके बयान को लेकर। अभी हाल ही में सुप्रीम कोर्ट ने, हमारी सर्वोच्च अदालत ने nupur शर्मा को फटकार लगाई है और उनसे कहा है कि आप लोग, आप अपने बयान के लिए देश भर से माफ़ी मांगें। और जो ये घटनाएं हुई हैं, इन घटनाओं को का जिम्मेदार इनका बयान भी है। फिर चाहे आप देखिए उदयपुर में घटना हुई, कानपुर में घटना हुई, आप देखिए इलाहाबाद में घटना हुई, कई राज्यों में इस तरह की घटनाएं हुई थी। और ऐसा नहीं है कि देखिए इस घटनाओं के लिए पूरी तरह से इन्हीं को जिम्मेदार ठहरा दिया जाए और बाकियों को बख्श दिया जाए, छोड़ दिया जाए, उन पर वो कार्रवाई होगी, इनसे इतना कहा गया है। ठीक है, तो दोनों में आप लोग अंतर जरूर याद रखिएगा। चलिए तो हम लोग nupur शर्मा के बारे में एक सामान्य जानकारी देख लेते हैं। और एक और बात बता दूं आपको, ये काफ़ी पढ़ी लिखी है और इसलिए आप देखिए सुप्रीम कोर्ट ने यह भी कहा है कि आप तो कानून के बारे में जानती हैं, फिर भी आपने इस तरह का बयान दिया है। nupur शर्मा का जन्म 23 अप्रैल 1985 में हुआ था और दिल्ली में हुआ था इनका जन्म। और आपको बता दूं नूपुर एक ब्राह्मण परिवार से ताल्लुक रखती हैं। उनके पिता का नाम डॉक्टर विनय शर्मा और अभी तक इन्होंने शादी नहीं की है, यानी कि अविवाहित हैं। इन्होंने अपनी प्रारंभिक शिक्षा दिल्ली पब्लिक स्कूल नई दिल्ली से प्राप्त की है और उच्च शिक्षा के लिए उन्होंने दिल्ली विश्वविद्यालय की हिंदू कॉलेज में दाखिला, दाखिला लिया और एलएलबी की, एलएलबी की डिग्री हासिल की हुई है, कानून की डिग्री हासिल की हुई है। और इन्होंने एलएलएम की degree लंदन स्कूल ऑफ इकोनॉमिक्स London England से प्राप्त की हुई है। तो कानून को बहुत बेहतर तरीके से जानती भी हैं। nupur शर्मा भारतीय जनता पार्टी से संबंधित एक भारतीय राजनीतिज्ञ हैं और राष्ट्रीय प्रवक्ता थी। अब तो आप देखते हैं कि इन्हें निकाल दिया गया था। नूपुर दिल्ली बीजेपी की राज्य कार्यकारिणी समिति की सदस्य हैं। वह भाजपा की युवा शाखा भारतीय जनता युवा मोर्चा भाजपा का प्रमुख चेहरा भी रही हैं। nupur शर्मा की देखें तो दिल्ली विश्व दिल्ली कॉलेज में जब वे पढ़ती थी यूनिवर्सिटी में, तभी से ये राजनीति में सक्रिय हो गई थी। और अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद देखते हैं ना, जो एबीपी, जिसे आप लोग सभी जानते होंगे कि भारतीय जनता पार्टी का स्टूडेंट विंग कहा जाता है इसे, वह दिल्ली विश्वविद्यालय की छात्र संघ के अध्यक्ष के रूप में चुनी गई थी। वह टीच फॉर इंडिया की युवा राजदूत भी रही हैं और उन्होंने पार्टी के भीतर कई महत्वपूर्ण पदों को भी संभाला है, जैसे भाजपा की युवा शाखा की राष्ट्रीय कार्यकारी समिति की सदस्य रही हैं, भारतीय जनता युवा मोर्चा भाजामो, भाजामो की आप देखेंगे राष्ट्रीय मीडिया सह प्रभारी रही हैं, युवा भाजपा की कार्यकारी समिति की सदस्य भी रही हैं और राज्य कार्यकारिणी समिति की सदस्य भाजपा दिल्ली में रही हैं। नुपुर अपनी पार्टी की प्रवक्ता भी रह चुकी हैं। उन्होंने पार्टी के विचार का प्रतिनिधित्व करने के लिए मीडिया में विभिन्न बहसों में हिस्सा भी लिया है। और आप देखेंगे 2015 में दिल्ली राज्य चुनाव में उन्होंने आम आदमी पार्टी के नेता अरविंद केजरीवाल और भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के दिग्गज नेता किरण वालिया के खिलाफ चुनाव भी लड़ा था विधानसभा का, लेकिन उन्हें हार का सामना करना पड़ा था, दूसरे नंबर पर रही थी। और आप सभी जानते हैं दिल्ली में 70 विधानसभा सीटें हैं और विधायक का जो चुनाव होता है डायरेक्ट जनता के द्वारा होता है, ठीक है। अगर आपकी उम्र भी 18 साल हो चुकी है तो आप लोग भी वोट डालने जाते होंगे। इनसे जुड़ा हुआ विवाद कहें तो फेसबुक सहित सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर पैगंबर मोहम्मद पर उनकी एक आपत्तिजनक वीडियो वायरल होने के बाद बीजेपी nupur शर्मा सुर्खियों का विषय बन गई और वह अपनी गिरफ्तारी की मांग का सामना कर रही हैं। भाजपा प्रवक्ता ने अपने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म से इस्ला इस्लामोफोबिक वीडियो को हटा दिया था। और आप देखें Times of Times Now TV channel पर बात करते हुए शर्मा ने इस्लाम और पैगंबर मोहम्मद के बारे में आपत्तिजनक टिप्पणी की थी और उन्होंने एक मुस्लिम नाम के पैनलिस्ट को संबोधित करते हुए ये कहा था। और सोशल मीडिया साइट ट्विटर पर आप देखे होंगे कि एक ट्रेंड कर रहा था अरेस्ट nupur शर्मा, और शर्मा ने बाद में सोशल मीडिया पर कट्टरपंथी तत्वों से अपनी जान को खतरा होने का आरोप भी लगाया था और इन्होंने आप देखिए अपने उस बयान के लिए माफी भी मांग ली थी। और सुप्रीम कोर्ट की बात करें तो आप सभी जानते हैं कि हमारी सर्वोच्च अदालत है और संविधान का अनुच्छेद 124 आप लोग पढ़ते होंगे तो इसमें सुप्रीम कोर्ट की व्यवस्था की गई है और 28 जनवरी 1950 में आप देखिए सुप्रीम कोर्ट की स्थापना हुई थी। और आप लोग इनके बयान पर क्या सोचते हैं और जो देश भर में इस तरह की घटनाएं हुई हैं ये क्या भारत के लिए चिंताजनक है? और क्या आपको दूसरे के धर्म का आदर करना चाहिए या नहीं करना चाहिए? आप अपनी सोच जिस तरह की रखते हैं आप लोग नीचे जरूर बसा, बता सकते हैं। पूरा आपकी आज़ादी है, आप लिख सकते हैं। बस मुझे लगता है कि मर्यादा में रहकर लिखें तो अच्छी बात है। चलिए और किसी के बारे में बात बतानी हो करनी हो तो बताइए, उसका नाम भी आप लोग बताइएगा, उस पर ही उनकी भी हम लोग जन्म कुंडली एक तरह से देख लेंगे।